आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
वीडियो में प्लस टू क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 3 matrices की एक्सरसाइज 3.4 के क्वेश्चन नंबर 14 एंड 15 को सोल्व करेंगे। यहाँ पे क्या निकालना है? इनवर्स निकालना है if it exist using the elementary transformation. चलिए क्वेश्चन नंबर 14 को लेते हैं। लेट इट इज ए, अगर ए है तो A can be written as identity into A. हम किससे निकाल रहे हैं? रो ट्रांसफॉर्मेशन से कर रहे हैं। हमारे पास कैसे लिखा जा सकता है ये 2 1 4 2 1 0 0 1 इंटू ए। अब इसको हमने 1 बनाना है तो हम क्या करें, आर वन के ऊपर ऑपरेशन लगाया one by two into R one, one by two से मल्टीप्लाई करेंगे, ये क्या बन गया, 1 बन गया। ये हमारा क्या बनेगा, वन बाई टू, और ये 4 एंड दिस इज 2। ठीक है, यहाँ पे जो ऑपरेशन लगाया हमने क्या हो गया, वन बाई टू जीरो होगा, जीरो एंड वन, इनके ऊपर तो कोई ऑपरेशन नहीं लगाया था हमने are to पे। तो अब हमने इसको जीरो बनाना है तो मैंने आर फोर, सॉरी, are to के ऊपर ऑपरेशन लगाऊंगा मैं कि R two minus four into R one, इसको 4 से मल्टीप्लाई करके इसमें से क्या कर दीजिए, माइनस कर दीजिए। Are one as it is रहेगा, 1 एंड वन बाई टू, इसमें से इसका 4 टाइम्स माइनस करोगे 0 होगा, इसमें से इसका 4 टाइम्स वन बाई टू का 4 टाइम्स करते हैं तो 2, तो 2 माइनस टू क्या बन गया, 0 बन गया। ये तो पूरी क्या बन गई, पूरी रो 0 बन गई, तो inverse does not exist. But चलिए यहाँ पे तो हम कर ही देते हैं, ये वन बाई टू जीरो, इसमें से इसका 4 टाइम्स माइनस करेंगे, 4 टाइम्स बन गया 2, तो माइनस का 2 और 1 बन गया इन टू ए। तो यहाँ पे as R two is zero row हो गया, so A inverse does not exist, क्योंकि पूरी की पूरी जो रो है हमारी वो 0 बन गई। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 15 में हमारे पास ये 3 इंटू थ्री की मैट्रिक्स है। यहाँ पे हमने let it is also A, तो A can be written as identity into A matrix. तो कैसे लिखा जाएगा, हमारे पास 2 minus three three two two three three minus two two is equal to one zero zero, क्योंकि थ्री इंटू थ्री की थी तो 0 1 0 0 0 1, आइडेंटिटी भी हमने उतनी की लेंगे और इंटू ए लिख सकते हैं हम इसको। ठीक है, अब हमने क्या करना है, इसको 1 बनाना है और इनको फिर 0 बनाना है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पहले इसको हमने 2 से डिवाइड कर दिया, मीन्स मैंने ऑपरेशन लगाया, क्या ऑपरेशन लगाया कि आर वन one by two into R one. तो यहीं पे लिख रहा हूँ मैं, ये हो गया वन माइनस का थ्री बाई टू और ये थ्री बाई टू हो गया, ठीक है। आर वन पे हमने ऑपरेशन लगा दिया। इसके बाद ये हमारे पास two two three and three minus two two हो गया। यहाँ पे जो ऑपरेशन किया हमने ये क्या बन गया वन बाई टू, ये ज़ीरो ज़ीरो और यहाँ पे zero one zero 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 one into A हो गया। अब हमने क्या करना है, इसको भी ज़ीरो बनाना और इसको भी ज़ीरो बनाना है। तो अब हम यहाँ पे दो ऑपरेशन कर रहे हैं, हमने are to पे भी ऑपरेशन कर दिया और आर थ्री पे भी ऑपरेशन कर दिया। Are to पे जो ऑपरेशन किया वो था कि R two minus twice of R one, इसमें से इसका डबल माइनस कर दिया, और आर थ्री पे हमने क्या किया, इसमें से इसका थ्री टाइम्स माइनस कर दीजिए कि R three minus three of R one. क्या आपने कोई आर वन पे ऑपरेशन लगाया है? नहीं लगाया है, तो हम एज it is लिख सकते हैं इनको one minus three by two और प्लस का थ्री बाई टू। इसमें से इसका डबल माइनस करोगे जीरो, इसीलिए तो हमने किया था। अब ध्यान दें, इसमें से हमने टू में से माइनस करना है इसका double, means minus three by two का डबल, टू से टू कैंसिल, माइनस माइनस से क्या हो जाएगा प्लस, तो टू प्लस थ्री क्या बनेगा हमारा फाइव बनेगा। इसमें से इसका डबल माइनस करना है, means three minus three by two का ट्वाइस माइनस करना, थ्री माइनस थ्री क्या हो जाएगा हमारा जीरो ही हो गया, तो ये हमारा बन गया जीरो बन गया। इसमें से इसका थ्री टाइम्स माइनस करोगे सिंपल सा जीरो हो गया। इसमें से इसका थ्री टाइम्स मीन्स हमने माइनस टू में से थ्री टाइम्स ऑफ किसका minus three by two, minus minus क्या हो जाएगा प्लस, माइनस टू प्लस का नाइन बाई क्या हो गया टू बन गया, माइनस का फोर प्लस का नाइन मतलब प्लस के फाइव बाई प्लस का कितना बन गया फाइव बाई टू। अब इसमें से इसका थ्री टाइम्स माइनस करना है किसका, two minus three of three by two minus करेंगे, मतलब माइनस का कितना हो जाएगा ये नाइन बाई टू, तो ये टू टू जा फोर माइनस के फाइव बाई टू, यहाँ पे क्या बचेगा माइनस के फाइव बाई टू। ठीक है, देखें फिर यही ऑपरेशन हमने यहाँ पे भी लगाना पड़ेगा। Are to are three पे है, आर वन पे तो कोई ऑपरेशन नहीं है, जीरो जीरो। इसमें से इसका क्या करना था हमने ट्वाइस माइनस करना था, तो zero minus two into R one, one by two का वन बन जाएगा, तो माइनस का क्या आ जाएगा वन बन जाएगा। इसमें से ही माइनस करेंगे तो ये तो इतना ही रहेगा, वन ही रहेगा, इसमें से इसका जीरो ही रहेगा, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जीरो माइनस इसका थ्री टाइम्स Zero minus three by two, तो माइनस का थ्री बाई टू हो जाएगा, इसमें से माइनस जीरो ही रहेगा, इसमें से इसका थ्री टाइम्स, तो ये हमारा वन ही रहेगा, इंटू क्या बन गया, ए बन गया। चलिए हमने एक इस एलिमेंट को वन बना लिया और इसके नीचे हमने सारे जीरो। अब हम क्या करेंगे, इसको वन बनाएंगे, ठीक है, डायगोनल एलिमेंट को। इसको वन बनाने के लिए हम क्या करते हैं, are to को फाइव से क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने ऑपरेशन लगाया one by five into R two, one by five से मल्टीप्लाई कर दिया। देखिए हमारे पास ये एज it is रहेगा, one minus three by two, three by two, zero one zero zero five by two minus का फाइव बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम are to पे ही ऑपरेशन लगाएंगे, क्या लगेगा, वन बाई टू, फिर जीरो जीरो, क्या करना था, वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस का वन बाई फाइव, जीरो माइनस का वन बाई फाइव, तो वन से करेंगे one by five and then zero, ये एज it is है, माइनस थ्री बाई टू, यहाँ पे ज़ीरो हो गया और यहाँ पे क्या बनेगा, वन ही रहेगा इंटू ए। अब हमारा काम क्या है कि हमने इसको और इसको क्या करना है, ज़ीरो बनाना है, ठीक है। इसको ज़ीरो बनाना है तो हमने क्या करना है, अगर हम आर वन पे, आर वन पे ऑपरेशन लगा दें, क्या कि इसमें इसका थ्री बाई टू मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो कि आर वन प्लस का three by two into R two, R one पे ऑपरेशन लगेगा, ठीक है। चलिए अगर हम लगाते हैं, सिर्फ पहले इसके ऊपर ही लगा रहे हैं, तो वन प्लस ज़ीरो ये तो वन ही रहेगा, इसका थ्री बाई टू मल्टीप्लाई करते हैं वन से तो माइनस प्लस ज़ीरो, इसको ज़ीरो बनाने के लिए तो कर रहे थे हम। अब इसमें ऐड करें हम इसका zero into three by two into zero तो ज़ीरो ही होगा, तो ये एज it is रह जाएगा, ये हमारा हो गया थ्री बाई टू, ठीक है। किसके ऊपर लगाया हमने, आर वन पे। Are to हमने एज it is रखना है क्योंकि ज़ीरो वन ज़ीरो, देखिए इसके ऊपर भी लगाएंगे, पहले हम इसमें और चेंज कर लेते हैं। हमने क्या किया है, आर वन में इसमें इसका थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करके ऐड किया है, ये हमने ध्यान से करनी है, ठीक है। यहाँ पे गलती होने के चांसेस, क्योंकि ज़्यादा कैलकुलेशन हो जाती है हमारे पास। हमने क्या करना है, आर वन में वन बाई टू में प्लस करना है three by two into R two, means minus का one by five, means one by two minus का थ्री बाई कितना हो गया टेन, एलसीएम कितना हो जाएगा टेन, टू फाइव ज़ा five minus three, five minus three means two by ten, cancel करोगे कितना हो गया वन बाई फाइव, तो हमारे पास ये हो गया वन बाई फाइव हो गया। अब ज़ीरो में आर वन में हमने ऐड करना है zero plus three by two, three by two into one by five means क्या बन गया, थ्री बाई टेन बन जाएगा। ये हमारा हो गया थ्री बाई टेन, ये तो ज़ीरो ही है, ज़ीरो ही रहेगा। और are to पे कोई ऑपरेशन नहीं लगा रहे तो माइनस का वन बाई फाइव प्लस का वन बाई फाइव एंड ज़ीरो। अब हम आर थ्री पे भी लगा रहे हैं ताकि हम इसको क्या बना दें, ज़ीरो बना दें। तो आर थ्री पे हमने ऑपरेशन लगाया क्या, R three minus R three minus five by two into R two, इसका फाइव बाई टू टाइम्स करके हमने इसमें से माइनस कर दिया। तो ज़ीरो माइनस ज़ीरो ये तो हमारा ज़ीरो ही रहेगा। इसमें से ये करना था किस लिए, ज़ीरो के लिए करना था। अब यहाँ पे ध्यान दें, इसमें से आर थ्री में से इसका फाइव बाई टू टाइम्स करेंगे तो ज़ीरो मीन्स माइनस करेंगे, हमारे पास क्या रहेगा, माइनस का फाइव बाई टू ही रहा, ठीक है, यही रहेगा। तो सेम ऑपरेशन हमें यहाँ पे भी लगाना पड़ेगा। क्या करेंगे, ध्यान दें, आर थ्री पे ऑपरेशन लगाना हमने, क्या कि minus three by two into minus का five by two into R two, R two कितना है, माइनस का one by five, minus three by two minus minus plus five से फाइव कैंसिल हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया तो वन बाई टू हो गया, माइनस थ्री बाई टू प्लस का वन बाई टू, टू क्या बना, minus two by two means minus one आ गया। तो यहाँ पे वैल्यू हमारे पास कितनी होगी, माइनस की वन हो गई, ठीक है। अब इस पे अगर हम ऑपरेशन लगाते हैं, R three minus zero minus of five by two, zero minus of five by two into R two हमारा कितना है, वन बाई फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल होके क्या बना, माइनस का वन बाई टू हो गया। अब इसमें से इसका फाइव बाई टू माइनस करेंगे तो ये तो ज़ीरो ही है, यहाँ पे हमारे पास कितना रह जाएगा, ए रह गया। क्या हो गया हमारे पास, ये डायगोनल एलिमेंट यहाँ पे ये हमारा वन अभी बाकी है, तो हम क्या करेंगे, अब हमने आर थ्री पे ऑपरेशन लगाया, क्या किया हमने, वन बनाने के लिए माइनस टू बाई फाइव से आर थ्री इंटू माइनस का टू बाई फाइव कर दिया हमने। ध्यान दें, इसके ऊपर हमने क्या कर दिया, इसको मल्टीप्लाई कर दिया माइनस टू बाई फाइव से, तो क्या बनेगा हमारा, ये बन गया one zero three by two, ये एज इट इज़, ये भी एज इट इज़ बनेगा ज़ीरो वन एंड ज़ीरो, और इसको करेंगे तो ज़ीरो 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 और ये क्या बन गया, वन बन गया। यही करना था हमने, इसलिए तो किया था। अब हमने आर वन पे कोई ऑपरेशन नहीं लगाया है तो आर वन हम एज इट इज़ लिखेंगे, one by five, three by ten, three by ten and this is zero हो गया, ठीक है। इसके बाद हमारे पास minus one by five, minus one by five, फिर again one by five and this is zero, ठीक है। इसके बाद हमारे पास क्या बना था, माइनस वन, इसको तो हमने मल्टीप्लाई करना था, आर थ्री को माइनस टू बाई फाइव से मल्टीप्लाई करना है, तो माइनस टू बाई फाइव से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस का टू बाई फाइव हो जाएगा, ये प्लस का टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो प्लस का वन बाई फाइव बचेगा, और वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का टू बाई फाइव हो जाएगा। ठीक है, हमारे पास ये वैल्यू हो गई। अब हमने क्या करना है कि ये वैल्यू हमें क्या बनानी है, ज़ीरो बनानी है। अगर ज़ीरो बनानी है तो हम क्या करेंगे, हमने ऑपरेशन लगाना आर वन पे। आर वन पे क्या ऑपरेशन लगाएं कि आर वन माइनस, इसको थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करके माइनस कर दीजिए, R one minus three by two into R three, इसमें से इसका थ्री बाई टू माइनस कर देंगे। ठीक है, चलिए अब वन माइनस ज़ीरो, ये तो ज़ीरो ही है, ज़ीरो माइनस ज़ीरो ये भी ज़ीरो ही रहेगा, ये हमने किया ही इसलिए था, इसको थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करके ये ज़ीरो बन जाएगा। अगली पे कोई ऑपरेशन नहीं है, ज़ीरो ज़ीरो वन। ध्यान दें हमने आर वन पे ऑपरेशन लगाना है। अब इसमें से इसका थ्री बाई टू माइनस करना हमने, यहाँ पे नीचे कर लेते हैं, क्या है कि R one, one by five में से माइनस करना हमने three by two into R three, R three कितना टू बाई फाइव, ठीक है, टू बाई फाइव, टू से two cancel, one by five minus three by five, LCM five हो गया, one minus three means minus का कितना हो गया टू बाई फाइव, तो ये हो गया हमारा माइनस का टू बाई फाइव। ठीक है, ऐसे ही हम इसमें से ये माइनस करेंगे, थ्री बाई टेन में से माइनस करना है मैंने three by two into one by five, three by ten, ये भी थ्री बाई टेन, ये भी थ्री बाई टेन, तो ये तो हमारा क्या बन गया, जीरो ही बन गया। अब इसमें से इसका थ्री बाई टू माइनस अगर हम माइनस करते हैं, मतलब zero minus zero of minus minus three by two, minus three by two into minus का two by five, minus minus तो प्लस हो गया और टू से टू कैंसिल होके ये कितना बन गया, थ्री बाई फाइव हो गया। बाकी तो कोई ऑपरेशन नहीं लगाना था हमने। माइनस का one by five, one by five, zero, two by five, one by five and minus two by five, और इंटू हमारा क्या हो गया, यहाँ पे भी ए और यहाँ पे भी ए हो गया। अब ये इधर क्या बन गया हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स, यही करना था हमने, तो क्या बनेगा, this is I is equal to B into A, means B हमारा इसका क्या बन गया, इनवर्स बन गया। So A inverse is equal to minus two by five zero three by five minus one by five one by five zero and two by five one by five and minus two by five is our answer. ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान से करने का होता है क्योंकि इसमें कैलकुलेशन में ही बच्चे पजल होते हैं। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।